Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर एट और लेक्चर नंबर थर्ड, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं laxatives and purgatives. सुन तो रखा होगा ये टर्म्स, laxatives क्या होते हैं, है ना, कहां पढ़ रखा है, ध्यान है, फार्माकोग्नोसी में पढ़ा था। Laxatives क्या होते हैं, जो हमारे जो मोशंस होते हैं, जो पॉटी होती है उसको टाइट हो जाती है, उसको इजीली क्या करती है, उसको सॉफ्ट कर देती है और इजीली बॉडी से पास आउट कराने में हेल्प करती है। तो आओ फटाफट समझ लें इसके बारे में कुछ खास खास बातें जो अपने कोर्स में है। ठीक है, शुरुआत करते हैं अपने डेफिनेशन से। तो क्या होते हैं लग्जेटिव एंड purgatives, आओ देखते हैं। तो क्या कह रहा है, these are the drugs that promote evacuation. Evacuation मतलब खाली करना, ऑफ बॉवल्स। बॉवल्स होता है हमारा पेट, बॉवल कटोरी की तरह होता है, उसको खाली करना। Our distinction is sometimes made according to the intensity of action. अब लग्जेटिव और परगेटिव में डिफरेंस क्या है, तो कह रहा है उसका इंटेंसिटी ऑफ एक्शन, वो एक्शन किस तरीके से करेंगे उसके हिसाब से हम किसी को लग्जेटिव बोल देते हैं, किसी को परगेटिव बोल देते हैं। तो आओ देख लें। तो कह रहा है लग्जेटिव कह लो या एपेरिएंट कह लो, माइल्डर एक्शन होता है इनका। कैसा एक्शन होता है, हल्का। Elimination of soft but formed stool, और ये एलिमिनेट करता है सॉफ्ट बट फॉर्म्ड, फॉर्म मतलब जो स्टूल बन चुका है, है ना। हमारे जब खाना पीना खाते हैं उसका तो स्टूल का रूप होता है जाकर के, जब वो रूप बन जाता है उसको निकालेगी बाहर ये, ठीक है ना। Purgatives या इसको हम कहते हैं कैथार्टिक्स, स्ट्रॉन्गर एक्शन होता है, इसका एक्शन काफी स्ट्रांग होता है, resulting in more fluid and forceful evacuation, जिसकी वजह से क्या होता है, ज्यादा फ्लूइड सिक्रीट होता है और फोर्सफुल एवैक्यूएशन, जब बहुत हार्ड पॉटी हो जाती है तो ताकत से ये ताकत लगवाती है और उसको बाहर निकालने में हेल्प करती है। तो काम दोनों का सेम है, फर्क सिर्फ इतना है ये सॉफ्ट और फॉर्म्ड स्टूल को निकलवाती है, इसका क्या फोर्सफुल होता है, ये ये फोर्सफुल एवैक्यूएशन करवाती है। अब कई सारे ड्रग्स इन लो डोज में एक्ट करते हैं लग्जेटिव और हाई डोज में एक्ट करते हैं एज ए परगेटिव। तो हम एज इट इज नहीं कह सकते कि कौन लग्जेटिव है कौन परगेटिव है, डोज के हिसाब से भी किसी का एक्शन ज्यादा हो जाता है तो परगेटिव बोल देते हैं, किसी का एक्शन कम रहेगा तो लग्जेटिव बोल देते हैं, ठीक है ना। तो ओवरऑल कहीं ना कहीं सेम है, केवल उनका इंटेंसिटी, काम करने में कौन ज्यादा ताकत लगा रहा है, कम ताकत लगाएगा लग्जेटिव, ज्यादा ताकत लगाएगा परगेटिव, खेल खत्म। अब देख लें यहां पर लग्जेटिव कह लो, परगेटिव कह लो, कैथार्टिक कह लो, सबका क्लासिफिकेशन एक ही में ही है। अब देखो bulk forming agent, bulk forming का मतलब क्या होता है, आ, पेट में आ, क्या कहते हैं, हम खाना तो खा रहे हैं लेकिन बहुत ज्यादा वॉल्यूम में फीसिस यानी कि पॉटी नहीं बन रही है। जब वॉल्यूम नहीं क्रिएट होगा, यानी कि ऐसा समझिए हमारा आंत है, इन आंतों में जब तक पूरा इस तरह टच नहीं होगा अंदर तब तक ये इसको धक्का नहीं मार पाएगी।
तो ये बल्क फॉर्मिंग होते हैं। तो बल्क फॉर्मिंग में क्या होते हैं, सपोज जैसे कि मान लो हल्की सी पॉटी बनी है किसी वजह से, खाना हमने कम खाया या नहीं बन पा रहा है, ये बल्क फॉर्मिंग क्या है, दाएँ बाएं से पानी खींचेंगे, इसको फुला देंगे, जब फूल जाएगा तो इसको धक्का मारना आसान हो जाएगा और ये आगे पुश होना स्टार्ट हो जाएगी। स्टूल सॉफ्टनर, जो टाइट हो जाती है हमारी लेटरिन, उसको ये सॉफ्ट कर देता है। ऑस्मोटिक परगेटिव, ऑस्मोटिक प्रेशर में पानी लेकर के आकर उसको क्या करेंगे, ये ऑस्मोसिस की हेल्प से करेंगे। देन स्टिमुलेंट, स्टिमुलेंट मतलब स्टिमुलेट करेंगी उसको, स्टिमुलेट करने मतलब एक तरह से कि क्या करेंगे, उकसाएँगी कि चलो भाई आगे बढ़ो, ठीक है। तो इसमें डाइफिन, डाइफिनाइल मीथेन अकॉर्डिंग किसके नाम से आ गया ये, आ, उसके केमिकल नेम के हिसाब से आ गया। एंथ्राक्विनोन, इसे हम इमोडिन्स भी कहते हैं। Five H T four agonist, agonist बोल रहा है यानी कि फाइव एच टी फोर वो रिसेप्टर्स हैं जो धक्के को लगवाते हैं, तो ये एगोनिस्ट है, धक्का तेज लगवाएँगे जिससे कि वो आगे पुश हो। और प्रोस्टाग्लैंडिन एनालॉग। क्लियर है बातें? तो आओ देख लें इनके फटाफट एक्शन। तो सबका कहीं ना कहीं यहाँ पे बहुत ज्यादा एक्शन नहीं है, ठीक है, सबका घूम फिर के एक्शन एक ही है। All purgative increase the water content, जितना भी परगेटिव है वो कोशिश करता है वाटर कंटेंट बढ़े, वो फूलेगा, धक्का लगेगा। ऑफ द फीसेस, फीसेस मतलब potty. Increasing propulsive activity as primary action. Propulsive activity हम, मैं पहले ही बता चुका हूं, जैसे कि मान लो ये हमारा आंत है, इस आंतों के अंदर ना एक वेव टाइप चलती है इस टाइप से, तो वेव चलेगी ना ऐसे, जो भी चीज अंदर होगी ना उसको ऐसे धक्का लगता है, तो उसको हम कहते हैं प्रोपल्सिव एक्टिविटी या पेरिस्टालसिस भी कह देते हैं हम लोग, ठीक है ना। तो उस प्रोपल्सिव एक्टिविटी को बढ़ाने का काम होता है इनका। ओवरऑल हमारी बॉडी पे वैसा कोई खास इफेक्ट इसका नहीं देखा गया है। तो ये इसका दो मेन फार्माकोलॉजिकल एक्शन हो जाएँगे। नेक्स्ट फिर अपना डोज, जैसा कि मैं हमेशा बताता आया हूं, कोई भी दो अपने मनपसंद डोज याद करोगे। साइलियम होगा, टैक्यूसेट्स हो गया, लिक्विड पैराफिन आ गया, लैक्टुलोज आ गया, ठीक है, बीसाकोडिल आ गया। तो जैसा मैं हमेशा बताता हूं करना क्या है, हर किसी में से एक एक दो दो याद करने की कोशिश करोगे, इससे दो फायदे मिलते हैं, ठीक है। यहीं पर ही इसकी डोज लिख लोगे, यहीं पर ही इसबगोला की डोज लिख लोगे, इसकी डोज लिख लोगे, डोज को इसी में लिख लो तो दो क्लासिफिकेशन और डोज एक साथ याद होएँगी। क्लासिफिकेशन के साथ ही उसमें क्या करो, मार्क कर लो डोज को, तो दोनों चीजें एक साथ याद हो जाएँगी। क्लियर है? ये बात पक्का फॉलो करना, क्लासिफिकेशन के साथ ही डोज लिख लो तो याद करना और भी ज्यादा आसान हो जाएगा। फिर इंडिकेशन, जितनी भी वो सारी कंडीशंस जिसमें हमको क्या है, कब्ज कॉन्स्टिपेशन होता है, अच्छे से पॉटी पास नहीं हो रही है, वो सारी कंडीशन यहाँ लिख सकते हैं। To obtain fresh stool sample, कई बार हमें क्या होता है, डॉक्टर कहता है नहीं भाई हमें बिल्कुल फ्रेश स्टूल चाहिए, सैंपल के लिए जाँच करवानी है, उस केस में दे दी, खिला दिया जाता है, तुरंत पॉटी हो जाती है। Empty bowel before treatment procedure, operation वगैरह होता है तो पेट साफ करने के लिए भी इसका इस्तेमाल करते हैं। Expel dead parasite after treatment, हम लोगों ने दवाई खिला दी जाती है और पेट के कीड़े मर जाते हैं और उसको फिर पूरी तरह से पेट को साफ कराने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। कॉन्स्टिपेशन, कब्ज है, और रिमूव पॉइजन, अगर पॉइजन वगैरह है बॉडी में तो उसको भी बाहर निकालने के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। कॉन्ट्राइंडिकेशन क्या है, पेट में अगर दर्द हो रहा है जिसका कोई कारण ना पता हो, ठीक है, जी मिचला रहा हो, अल्सरेटिव कोलाइटिस हो, पेट के अंदर अल्सर हो, ठीक है, बॉबल ऑब्स्ट्रक्शन हो, मतलब रुकावट हो कहीं पे, रुकावट है तो वो पॉटी बन जाएगी, वो आगे खिसकेगी नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। हैबिचुअल यूज, कि लग रहा है, अगर ऐसा लग रहा है कि किसी इंसान का हैबिचुअल यूज में आ चुका है या आने की संभावना है। एब्सेंस ऑफ पेरिस्टालसिस, अब पॉटी बन गई है, धक्का लग ही नहीं रहा है तो वो भी दिक्कत करेगा फिर इंसान को। तो जब पेरिस्टालसिस ही नहीं हो रहे हैं, आगे मोशन धक्का ही नहीं मार रहा है, उस केस में भी हम ये इस्तेमाल नहीं करें, क्योंकि इस्तेमाल कर लिया पॉटी बन गई तो पेट में फंसी रहेगी, काफी देर दिक्कत हो जाती है फिर। तो ये कॉन्ट्रा इंडिकेशन था, ये मन से भी समझेंगे तो बहुत ही सिंपल सिंपल है, बिल्कुल भी टफ नहीं है, ठीक है। चीजों को समझना है केवल और चीजें हो जाएंगी आसान, बाद बाकी चीजें आसान कर देगा हमारा ऐप, ठीक है ना। तो पढ़ते रहें और रिवाइज करते रहें, और जैसी भी जरूरत पड़ती है ये मेरा नंबर है, ये अपना ऐप है, जिसकी मदद लेना चाहो मदद ले सकते हो, ठीक है। बाद बाकी पढ़ते रहो, ठीक है, पढ़ाना मेरा काम है। लेक्चर और नोट्स टाइम टाइम से आ जाएंगे, फाइनल, फाइनल पेपर से पहले तुम्हारा सारा कोर्स मैं खत्म कर दूंगा, ये मेरा प्रॉमिस है। ओके, पढ़ोगे? Good, all the best.